हलो दोस्टों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप जो आपके connection में हैं लोग उनके प्रोफा उनका contact कैसे ले सकते हैं, उनकी सारी चीज़ां आप कैसे ले सकते हैं वो हम उनका information कैसे ले सकते हैं ये सारी चीज़ां मैं बात करेंगे तो देखिए इसके बहुत सारे तरीके हैं लेकिन मैं आपको एक अच्छा और जन्विन तरीका बताता हूं आप उनको रिटार्गेट कर सकते हैं उनको सारी चीज़े भेज सकते हैं तो यहां पर देखिए आप प्रोफाइल पर आएंगे यहां पर आप क्लिक करेंगे यहां पर फिर सेटिंग और प्राइवसी पर क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर आएंगे how LinkedIn use your data ठीखे और how others use your LinkedIn activities इसमें से आप viewers of this file with who can use your connection यहां पर हम click करेंगे यहां पर click करेंगे उसके बाद manage who can discover your profile from your इस गेटिंग दे कॉपी ओफ यूर डेडा यहां पर क्लिक करेंगे यहां पर क्लिक करने के बाद देखिए यहां पर इतने सारे ओप्षिंज आर्टिकल्स हैं कनेक्शन मैसेज यह प्रोफाइल आई इस्टेक्शन यह सारी चीज़ें आप डाउंडोड कर वा लेंगे कर लें इसके बाद आप यहां पर आएंगे यहां पर आने के बाद फिर से वहीं जाएंगे यहां पर देखिए ऑक्शन आ गया तो यहां पर इस पर क्लिक करेंगे तब आप यहां पर जब भी आपको लेना है वह आप यहां पर ले सकते हैं रिजिस्ट्रेशन रिक्मेंडेशन और request archive पे click करेंगे और यहां पर दीए for your security enter password to make this changes तो आप यहां पर security reason के लिए आप यहां पर डाल सकते हैं जो भी आपको डालना है और उसके बाद आप यहां से download कर सकते हैं तो इस तरह से आप जब download करेंगे तो एक पूरा आजाएगा आर्काइब आजाएगा आपको पास उस आर्काइब में आप देखेंगे जो यहां पर आपने select कर रहा होगा जो सारी चीज़े होगी name first name होगा आर्टिकल्स होगा जो भी आपने nutrition होगा सारी चीज़े आपने की होंगी वो सारी चीज़े आपको send कर देगा और आप फिर उसी के थुरूँ आप क्या कर सकते हैं कर सकते हैं ठीक है लेकिन यह करना मैं नहीं समझता हूँ ज्यादा चुकि आप उनको जानते नहीं हो आप उनको फिर टार्गेट करो यह सारी चीज़े बस मैं आपको बताने के लिए क्लिए कि इस तरह से आप connection दूसरों का ले सकते हैं और बढ़ी है तो पस इतना इस वीडियो में चले नेक्स वीडियो मिलते हैं आपको बताते हैं बहुत सारी चीज़े